GARU से हम लोग आगे आता है तो हमको सबसे पहले स्वागत के रूप में ये रोड दिखाई देता है, क्योंकि गेंसी हमको यहाँ से आगे जाना है और ये रोड को हमको बनाते हुए जाना है। और साथ में जितना भी जो बाइक चलाता है, गाड़ी चलाता है, अगर हमको सड़क में मिल जाता है, रास्ता पे मिल जाता है, तो उनसे भी हम पूछेंगे दरअसल क्या कारण रहा होगा कि आज भी रोड का कंडीशन जो है इस प्रकार है, लोगों को आने जाने में इतना दिक्कत होता है। हम लोग GARU से इंटर करता है तो आपको वेलकम के रूप पे ये रोड हमको दिखाई देता है। इसका मतलब ये कहा जा सकता है कि आगे जो है गेंसी का रोड जो है ख़राब होगा, क्योंकि हम लोग अभी GARU से इंटर कर रहे हैं तो हमको गेंसी तक जाना है और गेंसी का गेंसी तक पहुंचने में रोड का कंडीशन क्या है और पब्लिक का क्या प्रतिक्रिया है और जो गाड़ी चलाता है, चालक है, उनसे भी हम लोग पूछेंगे कि इस रोड को लेकर के जो दिल्ली चलाते हैं तो उनका क्या दिक्कत, उनको क्या होता है, उनसे भी हम लोग पूछेंगे। लेकिन स्वागत के रूप में हमको ये रोड देखने को मिला है। यहाँ से अभी हमको गेंसी की ओर जाना है। हम लगातार गेंसी पहुँचने तक हम दूसरे से भी हम लोग पूछेंगे और जो भी गाड़ी चलाते हैं उनसे भी हम लोग पूछेंगे, लेकिन न्यूज़ आप तक हम पहुँचाएंगे।
सब आया ना?
हाँ, कहाँ से आया?
हम ये गिंग।
जिंग।
गिंग गिंग।
वो कहाँ में है?
सिबा सर्कुल।
ओ, ओ, से, ओ गेंसी से आगे ना?
ये से आगे।
रास्ता कैसे है?
रास्ता तो अभी काफी खराब है।
साउंड को बड़ा रास्ता अच्छा है?
हाँ। नहीं, अच्छा नहीं है।
ओ मतलब सीबे से आया ना?
हाँ, सीबे से है। पूरा।
तो रास्ता अच्छा है कि आप लोग सुमो चलाता है तो?
नहीं, सब खराब है।
खराब है?
नहीं, खराब है।
ये कितना साल से है ऐसे?
अभी साल माने हो गया, एमएलए से खराब है जमदे के ना।
और बहुत साल है ना? और जमदे के सर से खराब है तब से ऐसे ही है।
हाँ, बहुत साल। हाँ, समझ, हाँ, बस ऐसे ही है।
तो आप लोग दिन हर दिन में ऐसी इसी से बाइक चलाते हैं?
हाँ सर, ऐसे चलता है।
और तो मोबाइल नेटवर्क का क्या इशू है?
मोबाइल नेटवर्क अभी नहीं है वहाँ।
नहीं है। सीबे में भी नहीं है?
सीबे में भी नहीं है।
गेंसी में?
गेंसी में भी बीएसएनएल चलता है, लेकिन कभी कभी।
गाड़ी बहुत जल्दी खराब हो जाता हो।
हाँ, जल्दी तो एक दिन में अप डाउन में कर बनाता है।
ठीक है।
न्यूयॉर्क को न्यूयॉर्क को गेंसी से लेकर तांगो से भी तो अपना रास्ता बना सकते हैं। तो ओनली वन इसके इंग्लिश बोलो या हिंदी बोलो, या गेंसी से लेके GARU तक, क्योंकि हम लोग हम लोग क्या अपना रास्ता हम लोग खुद होने हम खुद बना सकते हैं, लेकिन वो क्यों इतना पैसा काका के क्यों जीना चाहते हैं, काम नहीं करते।
काम नहीं कर रहा है ना?
नो दे नो दे का तो ये ट्वेल्व इलेवन पास के एमएलए चौदह एमएलए गरीब लोग को लूट लूट के खाने वाले लोग अपना रास्ता बनाते हैं।
आ, आप कहाँ से आया?
हम अभी तकसो बस्ती से।
तकसो बस्ती मतलब का गेंसी से होके आता है?
हम्म। हाँ, नहीं, हाँ, गेंसी से थोड़ा आ, आगे है, गेंसी पहुंचने से पहले, लेकिन
ओ,
जैसे पंद्रह किलोमीटर।
गेंसी भी हम जाते रहते हैं।
ये रोड अभी हम लोग भी देख रहे हैं, बहुत दिक्कत है बाइक चलाने वाला, स्कूटी और गाड़ी, मतलब स्कॉर्पियो तक के लिए बहुत मुश्किल है, मतलब इतना ऑफरोडिंग है। तो क्या आप लोग बाइक चलाते हुए अच्छा लगता है क्या?
नहीं नहीं, बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। अभी देखो यहाँ से जाने से रास्ता ऐसे है कि मतलब एक बार घुसने से ये बाइक को वहाँ से जैसे कि लि-, LIKABALI में सिला पत्थर बना लेगा हम लोग, बनाने का वहाँ से आएगा, वहाँ से आने का साथ साथ क्या होता है कि यहाँ में आने के बाद जब एक बार सिर्फ, वो भी बार बार नहीं, सिर्फ एक बार जाएगा रास्ता में जाएगा ना, तो वापस उसमें पाँच हज़ार सात हज़ार का खर्चा होता है वापस।
हाँ हाँ। मेंटेनेंस करना ही मतलब जी।
हाँ, मेंटेनेंस करना ही पड़ता है। रास्ता ये इतना ख़राब है और ये अभी ऐसे हो गया कि मतलब बीस साल जैसे हो गया रास्ता ऐसे ही मतलब खराब है।
ऐसे ही है, तब से ऐसे ही है।
हाँ जब से हम पैदा हुए तब से हम देख रहे हैं मतलब रास्ता खराब हो ना, अच्छा लगा कभी देखा ही नहीं मतलब। तो सुनने में आया कि लेकिन वो अंदर तरफ में तो बना रहा है बोला, लेकिन कभी तो गया नहीं है। और ये जैसे कि इतना यहाँ से देखो GARU से लेके GENSI तक ज़्यादा भी नहीं है आपका, पंद्रह बीस बीस ऐसे कुछ ही है।
बीस किलोमीटर होगा, बीस पच्चीस ही होगा।
हाँ बीस पंद्रह बीस ऐसे कुछ ही है। तो इतना रास्ता कोई इतना साल लगा रहा है। तो हम हम भी एक बार एक बार बोला था उसको, ये जो भी इसका कंसर्न डिपार्टमेंट है और जो भी ये इस विधायक है ना, उसको वो बोला था, पर भी मतलब एश्योरेंस दिया था वो लोग भी, पर अभी अभी तक बना नहीं है।
जी,
और उस दिन भी पता चला है कि पैसा तो सैंक्शन हो गया बोल के, लेकिन अभी तक काम स्टार्ट नहीं किया। हम लोग को चाहता है, हम चाहते हैं कि जल्द से जल्द हो ना।
लेकिन दिक्कत तो हो रहा है ना आपको।
हाँ, दिक्कत तो होता है
चलिए, रोड तो एक, एक तो एक रोड का कनेक्टिविटी हो गया, खराब है, इसको सब हम मैं खुद भी देख करके आया हूँ। दूसरा जो है सबसे बड़ा इशू है कि नेटवर्क का इशू है, क्योंकि टेलीफोन नहीं लगता है, तो ऐसे में इमरजेंसी केसेस में आप लोग कैसे मैनेज करता है?
इसमें इमरजेंसी केसेस में क्या है कि मतलब एक्चुअली ये तक्सोस है ना, उसमें तो नेटवर्क नहीं लगता है।
हम्म, जी, हाँ, GARU में तो है।
तो अभी तो फिलहाल GARU में अभी वोडाफोन, वोडाफोन का आ गया। तो हम लोग कॉल अभी अगर इमरजेंसी होता है बोलने से हम लोग वहाँ से लेके निकलना, पैदल तो कभी होगा नहीं है। जंगल जंगल में कोई कोई जंगल में मिलते हैं, तो उसमें जंगल में जाके हम लोग नेटवर्क ढूंढते हैं और उसमें अच्छा से क्लियर नहीं होते। उसके लिए हम लोग वहाँ से प-, सात किलोमीटर या फिर पाँच किलोमीटर दो किलोमीटर ऐसे निकल के ये मतलब ये GARU का इसका नेटवर्क ढूंढने के लिए आना पड़ता है। तो इतने साल से
लेकिन दिक्कत तो है ना, देखो दूसरा जगह में फाइव जी चल रहा है, फोर जी चल रहा है, यहाँ पे जो B S N L tower ठीक काम नहीं करना, एयरटेल है ना जियो है ना,
हम्म, हम्म, कुछ नहीं है यहाँ में। वोडाफोन भी है लेकिन मतलब यहाँ में तो लगता, यहाँ में लगता है लगने में, लेकिन वहाँ में तो जाने से होता नहीं है, बहुत दिक्कत है।
हम्म, बहुत दिक्कत है।
दिक्कत बताने से भी अभी हम तो आपको बोलते थैंकफुल करते हैं कि आप एटलीस्ट यहाँ में आए हैं ना, और आपको तो हम फॉलो भी करते हैं।
जी जी, अच्छा अच्छा,
तो ऐसे मतलब आपको भी बहुत थैंकफुल है कि आप भी में आए हैं और रास्ता को और थोड़ा अच्छा से, वो रास्ता के सामने में रह के मतलब बात करने से और अच्छा से बोल देना था कैसे कैसे है, कैसे कैसे चल रहा है बोल के।
चलो। ये जैसे कि आप देख सकते हैं, यानी हमारा गाड़ी है, ये स्कॉर्पियो है। ये रोड, रोड कंडीशन यहाँ आप देखेंगे तो गाड़ी को बहुत स्लो आना पड़ेगा। अगर यहाँ से आप चढ़ते हुए गाड़ी कितना मुश्किल होगा आप देखिए, ये तो डाउन आ रहा है, ये देखिए बहुत मुश्किल है यहाँ पर गाड़ी जाना ना, ये आप देख सकते हैं। या यहाँ दे, दे देखेंगे, ये देखिए गाड़ी को इतना दिक्कत होता है यहाँ पर जाने के लिए। ये है यहाँ का रोड कंडीशन जो है ना। तो यहाँ जो भी यहाँ से तो डाउन तो थोड़ा सा ठीक है, हम लोग मान के चलते हैं, लेकिन छोटी गाड़ी के लिए बहुत मुश्किल है। लेकिन यहाँ से जो अप चढ़ता है ना उसके लिए बहुत दिक्कत होता है। ये जैसे कि आप देखेंगे रोड कनेक्शन ये है, मतलब GARU से लेकर के जो GENSI का जो रोड कनेक्शन ये है, हम मान के चलिएंगे कि चलिए कि बीस से पच्चीस किलो, बीस से बाईस किलोमीटर दूरी पर GENSI है, तो GENSI का पब्लिक को यहाँ पर कितना दिक्कत होता होगा, ये तो सवाल है। मतलब पिछले कई सालों से मतलब अभी सरकार ये बोलता है कि जो हर गांव को जो है कनेक्ट किया किया जा रहा है वो अच्छी बात है, लेकिन कनेक्शन तो किया हुआ है लेकिन इसको मेंटेनेंस नहीं करना, और आज भी ऐसे रोड से लोग गुजर रहे हैं, तो ये सबसे बड़ा क्वेश्चन तो ये है। तो रोड कंडीशन GARU से लेकर के गेंसी तक रोड कंडीशन बहुत ही ख़राब है। अभी हम लोग GARU से अंदर आ चुके हैं, हम लोग गेंसी की ओर जा रहे हैं। यहाँ रोड कंडीशन को आप देख सकते हैं, इतना रोड ख़राब है। यहाँ पर बाइक जाने वाला, स्कूटी जाने वाला, जो छोटा गाड़ी पकड़ता है, कार जो पकड़ता है, उनके लिए कितना दिक्कत होता होगा। ये रोड कंडीशन आप देख सकते हैं। ये गेंसी की ओर हमको ले जाता है। ये ये आप देख सकते हैं। भाई थोड़ा सा रुको तो, ये कौन सा बस्ती है?
ताक्सो।
ताक्सो।
जी ताक्सो।
आप कहाँ जा रहा है?
ओ गेंसी।
गेंसी जा रहा है?
जी।
क्या रोड अच्छा है क्या?
रोड सेम कंडीशन है, इतना अच्छा नहीं है।
मतलब बाइक चला के अच्छा लगता है?
नहीं नहीं, अच्छा तो नहीं लगते है।
खराब लगता है? मतलब ये रोड को बनाना चाहिए कि नहीं?
हाँ, बहुत ख़राब लगता है। बनाना तो चाहिए, शायद बन भी जाएगा होगा फ्यूचर में।
आपको तो दिक्कत होता होगा ना?
हाँ, बहुत दिक्कत।
हाथ दर्द देता होगा।
हम्म।
हाँ, ठीक है, ठीक है। अब गेंसी जा रहा है ना? ठीक है। तो ये गेंसी की रोड है, जैसे कि उन्होंने उन्हें बाइक से हमने पूछा, रोड कंडीशन बहुत खराब है, जैसे कि बाइक जो स्कूटी चलाता है उसके लिए ये आप देख सकते हैं, तो उनको इतना दिक्कतों का यहाँ पर सामना करना पड़ता है कि मतलब एक्सीडेंट होने का चांसेस ज़्यादा रहता है। ये आप देख सकते हैं, इतना तकलीफ है यहाँ पर। ये बाइक जो जा रहा है आप देख सकते हैं, जिसे मैं फोकस करवा रहा हूँ, ये है, ये बाइक जा रहा है, तो ये हमें जो है गेंसी की ओर ले जाता है। तो ये आप देख सकते हैं। तो रोड का कंडीशन जहाँ से अभी हम लोग GARU से इंटर किए थे, तो मैक्सिमम रोड का कंडीशन इस प्रकार है, कोई ब्लैक टॉपिंग नहीं। अगर ब्लैक टॉपिंग किया भी है तो आज से शायद 20-30 साल पहले किया होगा, लेकिन रोड कंडीशन यही है। मतलब यहाँ रोड सबसे इम्पोर्टेंट रोल अदा करता है किसी भी गांव के लिए, किसी भी सर्कल के लिए। तो यहाँ रोड का कंडीशन को अगर आप देखेंगे तो ये है, तो ये जीता जागता नमूना है। मतलब गेंसी के लोग जो यहाँ से अंदर बैठते हैं उनको कितना दिक्कत होता होगा, ये उदाहरण के तौर पर आप देख सकता है। तो यहाँ पर जो है यहाँ का मौजूदा जो विधायक है उस पर सवाल क्यों ना किया जाए, यहाँ मौजूदा जो डिस्ट्रिक्ट का जो है डीसी है उस पर सवाल क्यों नहीं किया जाए, या पीडब्ल्यू जो डिवीजन जो एक्शन है, जो चीफ है, उनको सवाल क्यों नहीं किया जाए, या जो अंदर गेंसी में जो सर्कल ऑफिसर बैठता है या फिर पंचायत लीडर बैठता है उसको सवाल क्यों नहीं किया जाए। ये तो है ना बड़ा सवाल कि क्या लोग इस प्रकार का रोड कंडीशन में अपने गांव कैसे जाए, अपने सर्कल कैसे जाए, अपने एरिया कैसे जाए, मेडिकल केसेस में, एजुकेशन के लिए, किसी भी डेवलपमेंट के लिए। तो ये सबसे रोड एक जरिया होता है। तो रोड का कंडीशन को तो आपने देख लिया, ये केवल गेंसी जाने वाला रोड है, आप देखेंगे तो हर जगह कंडीशन खराब है। तो इस प्रकार का रोड में लोग जाते हैं, तो अब अंदाज़ा लगा के देखिए ना, तो विकास कहाँ हो रहा है।
तो अभी मौजूदा समय के जो सरकार चला रहे हैं उन पर सवाल क्यों नहीं किया जाए, यहाँ का विधायक को क्यों सवाल नहीं किया जाए, ये तो है सवाल, ये आप देखेंगे। तो इस प्रकार के रोड कंडीशन में लोग जाता है, या स्कूटी जो पकड़ता है, बाइक जो पकड़ता है, छोटा गाड़ी जो पकड़ता है, उनके लिए बहुत दिक्कत है। फाइनली हम लोग गेंसी पहुंच गए और आप सभी को पता है ये LOWER SIANG DISTRICT के अंतर्गत आता है और 28 LIKABALI ST Assembly Constituency के अंतर्गत भी आता है। और ये गेंसी है, गेंसी से आगे भी एक सर्कल है जो कि सिबे है। अभी तक हम लोग गेंसी पहुंचे हैं और आपको हम ये दिखाना चाहा है कि GARU से होकर के गेंसी जो अंदर आता है ना, रोड कंडीशन कैसा है। और आप लोगों ने तो देख लिया, रोड इतना हालत ख़राब है, इतना हालत ख़राब है। और किलोमीटर की जब बात करते हैं, आप तकरीबन मान के चले कि 20 से 25 किलोमीटर, 20 से 25 किलोमीटर को असम में ना 5 या 6 मिनट में दौड़ता है। और अभी आप मान के चलिए यहाँ पर जो है GARU से गेंसी पहुँचने के लिए मिनिमम स्कॉर्पियो जो है 1 घंटा आधा का वक्त लगता है। तो आप समझना ये होगा, सवाल ये है कि यहाँ का विधायक क्या कर रहा है, गेंसी का जो है सर्कल ऑफिसर क्या कर रहा है, यहाँ का पीडब्ल्यूडी डिवीजन क्या कर रहा है, यहाँ का पंचायत लीडर क्या कर रहा है। सवाल यह है क्या इस प्रकार का रोड से जो है हमारे जनता को इतना दिक्कतों का सामना करना क्यों पड़ता है। खासकर जो मेडिकल पेशेंट होता है ना, उनको जब यहाँ से बहुत दिक्कत होगा या फिर बहुत सीरियस होगा तो वो बासर या फिर LIKABALI या फिर असम कैसे पहुँच पाएगा। मुझे लगता है यहाँ बीच में ही दम तोड़ देंगे। तो क्या ये एमएलए का जिम्मेदार नहीं है क्या अपने CONSTITUENCY को, अपने सर्कल को जो है डेवलप करना? तो ये गेंसी है, तो गेंसी तो यहाँ से वेलकम टू गेंसी तो लिखा हुआ है, लेकिन रोड कंडीशन लोगों को देखा और हम ये दिखाना चाह रहे हैं कि इतने सालों से गेंसी क्यों दूसरे जगह से कटा हुआ है। और हमें ये भी खबर मिला है कि यहाँ तो कोई ना बीएसएनएल का, कोई एयरटेल का कोई नेट चलता ही नहीं। और अभी मैं चेक कर रहा था, यहाँ पहुँच करके यहाँ बीएसएनएल का शायद कनेक्ट टावर तो लगाया होगा, लेकिन आज जो है बीएसएनएल का यहाँ पर नेटवर्क भी नहीं चल रहा है, ना एयरटेल का है ना जियो का है। तो ऐसे में यहाँ के लोग जो है जब इमरजेंसी होगा तो अपने परिवार के लोगों को कांटेक्ट कैसे कर सकेंगे? या पुलिस प्रशासन है, सीओ है, या फिर मेडिकल इमरजेंसी केसेस है, जब इमरजेंसी होगा किसको कांटेक्ट करेगा? सवाल यह है। तो यहाँ विधायक साहब को समझना होगा, पंचायत लीडर को समझना होगा कि गेंसी को आगे कैसे ले जाना है, रोड कनेक्टिविटी को कैसे ठीक करना है। लेकिन आप लोगों ने रोड का कंडीशन को तो देखा जिसमें गाड़ी चलने में इतना दिक्कत होती है। हम आगे यहाँ से भी अपडेट आपको बताते रहेंगे, लेकिन GARU से गेंसी तक का रोड कंडीशन बहुत ही ख़राब है, जिसमें लोगों को बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। दर्शकों, अब देखते रहिए Arunbhoomi, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, नमस्कार।